Good morning students. Today I will start your SST classes online. Now I will start from 5th class. Our topic is the temperate zone. जो temperate zone है, समशीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। टेम्परेट का मतलब होता है समशीतोष्ण, यानी कि ना ठंडा ना गर्म। उसके बारे में रीड करेंगे। The area between the Arctic Circle and the Tropic of Cancer in the north, यानी कि जो क्षेत्र नॉर्थ में आर्कटिक सर्कल से और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच में होता है नॉर्थन हेमिस्फीयर में, and the Antarctic Circle and the Tropic of Capricorn in the southern hemisphere are temperate zone. यानी कि जो क्षेत्र जो नॉर्थन हेमिस्फीयर में आर्कटिक सर्कल से आर्कटिक सर्कल से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच में नॉर्थ में जो क्षेत्र है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और आर्कटिक सर्कल के बीच में नॉर्थ में नॉर्थन हेमिस्फीयर में और साउथर्न हेमिस्फीयर में आर्क अंटार्कटिक सर्कल से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में साउथर्न ये temperate zone पाया जाता है इस हेमिस्फीयर में। The vast area of land covered with thick grasses as the chief vegetation is called a grassland. इस रीजन में जो बड़ा एरिया है ग्रासेस का और यहाँ पर जो वेजिटेशन पाई जाती है उनको ग्रासलैंड्स कहते हैं। Grasslands are mostly found in these temperate zone. जो ग्रासलैंड्स है मोस्टली वो इस जोन में पाए जाते हैं, temperate zone में। टेम्परेट का मतलब होता है समशीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र जो होता है। In this place temperature is neither too cold nor too hot. जो इस क्षेत्र का जो समशीतोष्ण कटिबंधीय जो क्षेत्र है इसके अंदर जो टेम्परेचर है वो ना तो ज़्यादा ठंडा होता है और ना ज़्यादा गर्म होता है। The various grasslands of world, जो वर्ल्ड के अंदर अलग अलग जो ग्रासलैंड्स हैं वो कौन कौन से हैं? फर्स्ट है स्टेपीज इन रसिया। स्टेप स्टेपीज जो है वो रसिया के अंदर ग्रासलैंड्स हैं उनको कहा जाता है। प्रेरीज है वो नॉर्थ अमेरिका में ग्रासलैंड्स है। डाउन्स है ऑस्ट्रेलिया में और वेल्स है साउथ अफ्रीका में। पंपास जो है वो साउथ अमेरिका में पाए जाते हैं। अब एक ये मैप दिखाया गया है, इसके अंदर जो जो ग्रीन कलर से शो है वो क्या है, ग्रासलैंड्स है। और ये ग्रासलैंड यानी कि जीरो डिग्री इक्वेटर होता है बिल्कुल बीचों बीच। ये ग्रासलैंड ट्रॉपिक आर्कटिक सर्कल से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक नॉर्थ में पाए जाते हैं। एंड द अंटार्कटिक सर्कल से और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न साउथ में पाए जाते हैं। उसके बाद है इसकी location. The prairies are located in central part of continent of North America. जो प्रेरीज प्रेरीज हैं वो नॉर्थ अमेरिका के सेंट्रल पार्ट में स्थित हैं। कवरिंग द स्टेट ऑफ, कौन कौन से स्टेट को इसने कवर कर रखा है? Dallas, Texas, New Mexico, Illinois and the Colorado. यानी कि ये जो इसके जो स्टेट्स हैं या कंट्रीज लगा लो नॉर्थ अमेरिका की, इसने इन इन कंट्रीज को कवर कर रखा है टेम्परेट ग्रासलैंड को ने। उसके बाद है Oklahoma, Minnes Minneapolis and Chicago in the US and the state of Regina in Canada. मतलब ये जो स्टेट्स हैं कनाडा के अंदर जो रेजिना है ये भी टेम्परेट जो ग्रासलैंड है इसके अंदर आते हैं। The two important river that flow through through the prairies are Mississippi Mississippi and Missouri. दो इम्पोर्टेंट रिवर्स जो है वो प्रेरीज में फ्लो करती है, मिसिसिपी और मैसूरी। इसकी जो क्लाइमेट है इस जोन की वो क्या है? Grassland are located very far away from ocean. जो ये ग्रासलैंड है ये ओशियन से बहुत दूर स्थित है। So they have extreme climate. तो इस यहाँ पर एक्सट्रीम टाइप्स की क्लाइमेट पाई जाती है। Which are hot in summer, मतलब ये क्षेत्र गर्मियों में गर्म रहते हैं एंड कोल्ड इन विंटर, और सर्दियों में ठंडे रहते हैं। Temperature in the summer season shoot up the forty degree Celsius. यहाँ पर जो समर का टेम्परेचर होता है वो फोर्टी डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। And in the winter season it's drop below zero degree Celsius, और विंटर सीजन में ये किसके आसपास होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस के। There is heavy snowfall in winter. यहाँ पर विंटर में बहुत अधिक स्नोफॉल होता है। These region gets a moderate rainfall. ये जो क्षेत्र है ये मॉडरेट रेनफॉल प्रदान करता है। Hot climate with moderate rainfall is suitable for a growth of tall grasses. यानी कि हॉट क्लाइमेट हो किसी क्षेत्र की और वहाँ पर मॉडरेट रेनफॉल हो, बहुत ज़्यादा रेनफॉल होता हो, तो वहाँ क्षेत्र पर टाल ग्रासेस, लंबी लंबी ग्रासेस पाई जाती हैं। उसके बाद है vegetation. There are generally no trees in the grasslands of temperate zone. जो ग्रासलैंड्स है temperate zone के, वहाँ पर ट्रीज नहीं पाए जाते हैं। The climate and soil of these region is well suited for growing wheat and maize. मतलब जो यहाँ की क्लाइमेट होती है इस क्षेत्र की वो वीट और माइज यानी कि गेहूँ और मक्का ग्रो करने के लिए बहुत सुटेबल है। Wheat is export to other countries from these region. इस क्षेत्र से वीट है वो और क्षेत्रों में निर्यात किया जाता है गेहूँ। The prairies of North America are known as the wheat basket of the world. जो प्रेरीज ग्रासलैंड्स हैं नॉर्थ अमेरिका में, उनको वर्ल्ड का वीट बास्केट मतलब गेहूँ की टोकरी कहा जाता है। For the large scale production of wheat, क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में वीट उगाया जाता है। A few trees found in prairies are willow and poplar mostly found on the banks of Missouri and the Mississippi river. क्या कह रहा है कि जो ये यहाँ पर जो ट्रीज पाए जाते हैं उनके अंदर है विलोस, उसके बाद जो पोलर्स हैं वो उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ पर मिसिसिपी रिवर और मैसूरी रिवर है। Big blue stem grass in the tallest grass found in the prairies. जो जो ब्लू स्टेम ग्रास है यहाँ पर, स्टेम ग्रास है, वो प्रेरीज में पाई जाती है और ये सबसे टालेस्ट ग्रास है इस क्षेत्र की। Thank you students, I hope you understand in this topic.